ब्रेक के बाद कार्यक्रम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। ब्रेक से पहले हम चर्चा कर रहे थे समस्याओं पे, लेकिन अब हम आएँगे समाधान पर कि आखिर क्या हो पाए। जी,
सबसे पहले मैं कहना चाहता हूँ कि बाकी शेष भारत के लोग अपने नॉर्थ ईस्ट में जाए, वहाँ के बारे में जाने, और जितना हमको लगता है कि नॉर्थ ईस्ट के लोग भारत के बारे में जानते हैं, शेष भारत के बारे में जानते हैं, उतने शेष भारत के लोग नॉर्थ ईस्ट के बारे में नहीं जानते। सबसे बड़ी समस्या हमको ये लगती है, यहाँ के लोग बाहर जाते हैं पर अपने नॉर्थ ईस्ट को घूमने नहीं जाते, देखने नहीं जाते, और इसके लिए वहाँ के लोगों को पहचान नहीं होने के कारण यहाँ आने, यहाँ बाकी शेष भारत में आने से वो लोग बाहर के लोग बोलते हैं विदेशी है, ऐसे है, मतलब ऐसी एक समस्या है। तो बस वहाँ में ज़्यादा से ज़्यादा अपनी प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी ऐसे कॉलेज वगैरह मतलब खोलना चाहिए जिसके वहाँ के।
जिससे ज्यादा cultural exchange हो। जी, इधर से।
नमस्ते, मेरा नाम राहुल ब्रह्म है, मैं Assam से हूँ। मेरा सेंस नॉर्थ ईस्ट में और पूरे इंडिया में सेंस होना है तो मेरे तरफ से मैं यही बोल बोलने के लिए हाजिर है। नॉर्थ ईस्ट के लोग सभी उग्र आतंकवादी और उग्रवादियों से बढ़ते नहीं है, सभी लोग ऐसे नहीं है। और यहाँ यहाँ के जो एजुकेशन लेवल अभी थोड़ी थोड़ी।
एजुकेशन सिस्टम सही हो। जी आगे।
जी, यहाँ वहाँ हम लोग का वहाँ एक cultural सिस्टम चेंज करने के लिए हम लोग को आ, मेरा ख्याल से ये लगता है कि हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट और बिजनेसमैन इंटरेस्ट रियलाइजेशन मतलब जो है वो लोग थोड़ा हम लोग का वहाँ भी ध्यान दे, तभी जाके कुछ हो सकता है।
बिजनेसमैन भी उस तरफ देखें कि वहाँ भी संभावना है। जी आगे और कौन सुझाव देना चाह रहा है? जी जल्दी।
मेरा नाम हिरोजी जिडुंग हूँ और मैं Assam से हूँ। मैं फर्स्ट से कहना चाहूँगा कि पहले नॉर्थ ईस्ट को एक अंधेरा सिस्टम में रखा गया है ताकि लोग वहाँ जो व्यक्ति बिजनेस करने के लिए जाता है वो अच्छी तरह से बिजनेस कर पाए और दूसरा जो व्यक्ति है वो वहाँ बिजनेस करने के लिए डर डरो। और सरकार भी ऐसे था कि वहाँ ये अंधेरा में रख के आसानी से झूठ बोल के हमारे वहाँ आसान अपने आप को राजा बना बन के रह सके, वो ऐसे एक था। तो आप सोशल मीडिया वगैरह से और न्यूज़ के माध्यम से भी थोड़ा।
ये एक बड़ा चेंज आया है। चलिए इधर इधर उधर कोने में चलेंगे।
जो जो भी यहाँ से पॉलिटिकल पर्सन या बिजनेसमैन जाते हैं उन लोगों को शहर से ज़्यादा गाँव में विजिट करना चाहिए, क्योंकि शहर तो हर जगह में ज़्यादातर डेवलपमेंट हो जाते हैं लेकिन गाँव में नहीं होते हैं।
गाँव की तरफ ध्यान देना चाहिए। आगे और
मुझे ऐसे लगता है कि हमारा नॉर्थ ईस्ट में सबसे पहले एजुकेशन को थोड़ा आगे बढ़ाना चाहिए, तब हम डेवलप हो सकते हैं।
एजुकेशन होगी तो हम सब डेवलप होंगे। जी आगे।
तो एजुकेशन के साथ कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन जो रोड बनता है ना वो सब भी सब डेवलप होने हो जाना था।
कम्युनिकेशन भी हो वहां पर। जी,
मेरा नाम शीतल जिले, मैं Manipur से हूँ। मेरे ख्याल से टूरिज्म को ज़्यादा देखना चाहिए क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में ज़्यादा चीज़ें वहाँ पे मिलती है। यहाँ पे।
और सरकार इस टूरिज्म को, वहां के टूरिज्म को प्रमोट नहीं कर पा रही है, प्रमोट करना चाहिए। जी,
मुझे लगता है कि एजुकेशन के बाद नौकरी जो मिलने मिलते हैं, मतलब सरकारी जो नौकरी मिलते हैं उसके लिए मतलब घूसखोरी बंद होना चाहिए। हम जितना भी ट्राई ना करें, इतना ट्राई करते हैं, पुलिस में जाते हैं, लेकिन रनिंग पास करने के बाद बोलता है ऐसा दो तभी रिटर्न पास होगा, नहीं तो नहीं होगा, तब क्या करेंगे? इसलिए घूसखोरी बंद होना चाहिए।
और कोई सजेशन?
हमारे वहाँ पर बांग्लादेशी ज़्यादा है, हमारे वहाँ बॉर्डर एरिया है ना, वहाँ से ज़्यादातर बांग्लादेशी घुस जाते हैं और जो बॉर्डर में रहते हैं ना, ज़्यादातर ऐसा जगह होता है वहाँ पर ऐसा फोर्स नहीं है तो बांग्लादेशी घुसने का बहुत सारा जगह होता है। और हाँ, और कोई लोग ऐसा होता है पैसे लेके अंदर आने के लिए दे देते हैं।
वो घुसपैठ खत्म करनी चाहिए, वो घुसपैठ खत्म होनी चाहिए। जी
मुझे तो लगता है कि फर्स्ट ऑफ ऑल हमारी जो मानसिकता है, जो एटीट्यूड है, वो चेंज होना चाहिए। जो यहाँ का है और जो वहाँ का है, वहाँ का भी चेंज होना चाहिए और यहाँ का भी चेंज होना चाहिए, तभी डेवलपमेंट होगा, तभी उन्नति होगा, प्रगति होगा।
चलिए, बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छी बात इन्होंने कही है। हमको पूरे हिंदुस्तान को माइंड सेट करना, अपना माइंड सेट चेंज करना पड़ेगा। जी
वहाँ जो डेवलप ये मीडिया मीडिया डेवलपमेंट होना चाहिए और वहाँ जो है हिली एरिया है, माउंटेन्स एरिया है और जो रिवर वैली है, जो उसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसको क्या करना है, डैम कंस्ट्रक्शन करना है ताकि उसमें एम्प्लॉयमेंट जो इंक्रीज हो।
चलिए, इधर आगे से शुरू करेंगे।
मुझे लगता है कि जो मेरी बहन ने कहा, कृष्णा ने, कि हमारे, हमें हमारा मानसिकता सबसे पहले मानसिकता चेंज करना चाहिए, उसके बाद कम्युनिकेशन। अगर ये दोनों चेंज हो जाएगा देन सब कुछ ठीक हो जाएगा।
गजेंद्र जी, मानसिकता, कम्युनिकेशन, ये दो चीजें कह रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ये जो एक चेंज आने का बड़ा कारण मुझे जो एक दिख रहा है, इसमें मीडिया की भूमिका भी बहुत अहम रही। आ, जो हम 10-15 साल में हमारा कम्युनिकेशन सिस्टम बना, मोबाइल, इंटरनेट, पूरा, पूरी दुनिया एक होती गई, तो हमारा हिंदुस्तान भी धीरे-धीरे एक हो गया।
जी आ, देखो, जब हम नॉर्थ ईस्ट की समस्याओं के समाधान की बात करते हैं तो उसमें आ, पहले समाधान की बात करें तो उसके अंदर रोज़गार की बात है, वहाँ के पर्यटन को बढ़ावा देने की बात है, इसके साथ में वहाँ पर इंडस्ट्रीज़ खोलने की बात है और चेंज में सोशल मीडिया का विशेष करके बहुत बड़ा योगदान हो सकता है, क्योंकि समस्याएं जो हैं उनको पता लगा फिर उसका समाधान भी दिखता है उस तरीके से। तो सोशल मीडिया, मीडिया, इन सभी का रोल चेंज में हो सकता है।
कैलाश जी, आ, जो समाधान बहुत सारे आए हैं, सुझाव बहुत सारे आए हैं, इनके बीच में एक बात जो आई थी माइंडसेट की बात जो इन्होंने कही थी, और दूसरी बात की कि अब दुनिया बदल गई है, अब ग्लोबल में हम जैसे ही हम बात करेंगे तो हम सब अब कम्युनिकेट आपस में इतना हो गए हैं कि अब बहुत बड़ा बदलाव का ये संकेत भी है। लेकिन फिर भी जो चीज़ों को, जो इन्होंने कहा कि बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको जो अपॉर्चुनिटी है वहाँ पर, उनको गवर्नमेंट कभी भी खोल ही नहीं पाई।
मुझे लगता है कि तीन चार काम तुरंत करने की ज़रूरत है। नंबर एक आ, सरकार को भी और मीडिया को भी वहाँ की जो सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स क्या हैं उसको एक तरह से सर्वे करके जाने और प्रायोरिटीज़ तय करें, नंबर एक। नंबर दो, वहाँ नेचुरल रिसोर्सेज बहुत हैं, तो नेचुरल रिसोर्सेज में जैसे एक छात्र ने कहा भी कि कार्डेमम वहाँ पर बहुत ग्रो होता है, तो ऐसे जो फॉरेस्ट बेस्ड जो चीज़ें हैं उनका कमर्शियल वो उपयोग बढ़े। उदाहरण के लिए बहुत सुंदर और बहुत महँगा फूल होता है ऑर्किड, और वो वहाँ पर खूब होता है, तो उसको यदि ठीक ढंग से और वो मार्केटिंग हो जाए तो वहाँ के यूथ को काम मिलेगा। तो फॉरेस्ट बेस्ड काम होंगे। ट्रेडिशनल वहाँ के परंपरागत ढंग से जो चलने वाले काम है कपड़े के और के, उनको बढ़ावा मिले, मार्केटिंग मिले। उदाहरण अच्छा यहाँ का है, जैसे खादी की थोड़ी सी मार्केटिंग हुई तो आज खादी का उपयोग करने वाले बहुत बड़ी संख्या में शहरों में भी लोग बढ़ गए। तो वहाँ के जो ट्रेडिशनल काम है उनको थोड़ा सा ठीक ढंग से और ये जो स्किल डेवलपमेंट के कार्यक्रमों के द्वारा यूथ को ट्रेनिंग दे करके दिया जाए तो दोनों काम होंगे, वहाँ के यूथ को काम भी मिलेगा और विकास भी बढ़ेगा।
चलिए मनोज जी, क्या इन सब के बीच में क्या लगता है कि समस्याओं के समाधान बहुत सारे सबने बताए हैं?
इन समस्याओं के समाधान में जैसा हमारे एक भाई ने कहा, नॉर्थ ईस्ट बहुत सुंदर है और वहाँ टूरिज्म की अपार संभावनाएँ हैं, तो इसीलिए पूरे देश भर के निवासियों को मैं अपील करता हूँ कि वो वहाँ विजिट करें और सुंदर नॉर्थ ईस्ट में आएँ।
चाहिए। सरकार कहती है मध्य प्रदेश पधारो, गुजरात पधारो, उत्तर प्रदेश पधारो, राजस्थान पधारो, क्या इन सात स्टेट में हिंदुस्तान के लोग आए, ये एक अपील सरकार की तरफ से नहीं की जानी चाहिए?
नहीं, सरकार की तरफ से वहाँ अपील होती है, लेकिन यहीं से बैठ करके कि वहाँ ये समस्या होगी, वहाँ खान पान में समस्या होगी, ये यहीं बैठ करके सोचने से ही वहाँ जाने का मन नहीं होता है। जबकि माँ कामाख्या का धाम Assam के गुवाहाटी में है और अगर हम देखेंगे अरुणाचल में तो परशुराम कुंड है। ऐसा पूरा अगर जब नॉर्थ ईस्ट का वर्णन करेंगे तो बहुत सुंदर नॉर्थ ईस्ट है और उसका विजिट जरूर करना चाहिए। और मैं एक अपील जरूर करना चाहूँगा पूरे देश भर के छात्रों से कि अपना जो अध्ययन का जो क्षेत्र है उस अध्ययन के क्षेत्र को नॉर्थ ईस्ट को बनाएं, नॉर्थ ईस्ट पर अध्ययन करें, जिससे आने वाले समय में जब नॉर्थ ईस्ट का अध्ययन करेंगे तो कुछ समस्याओं के समाधान में भी सहयोग मिलेगा। और दूसरा विषय है कि जिस प्रकार से देश भर में कोई समस्या होती है और पूरा देश होकर देश एक होकर के उस समस्या को, चाहे दिल्ली में एक बलात्कार की जब घटना हुई तो पूरे देश ने उस घटना का विरोध किया, लेकिन दुर्भाग्य ये होता है कि जब नॉर्थ ईस्ट में घटनाएं घटती हैं उनमें जिस प्रकार से पूरा देश एक होकर के आगे आना चाहिए, इस प्रकार का कम देखने के लिए मिलता है। आने वाले समय में पूरा देश नॉर्थ ईस्ट के साथ खड़ा होगा तो वहाँ की जो समस्याएं हैं निश्चित रूप से उनका।
वो खुद ब खुद खुद ब खुद हल होंगी। ये एक ये एक बात जो इन्होंने कही है कि समस्याएं भी हैं, समाधान भी है, ज़रूरत है माइंडसेट बदलने की, और इस माइंडसेट को बदलना होगा, पूरे देश को खड़ा होना होगा उन सात प्रदेशों के साथ जो इस देश का अभिन्न हिस्सा है, अविभाज्य हिस्सा है और इस देश की धरती है। अभी Janmanch में हम समस्या और समाधानों को अब छोड़ देंगे, लेकिन हम अगले जब ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद लौटेंगे तो आपको दिखाएंगे और सुनाएंगे भी वो संस्कृति जो वहां बसती है, सुनकर आपको लगेगा कि आत्मा पूरे हिंदुस्तान में एक ही बसती है। फिलहाल लेते हैं एक ब्रेक।